MG Motors Hector के 2021 FaceStreet Model को बहुत जल्द ही लॉंच करने माली है लॉंच होने से पहले Hector का FaceStreet Model इसके डिलर सीज पर पहुचना शुरू हो चुका है अभी जिन पिक्चर्स को आप देख रहे हैं वो पिक्चर्स 2021 MG Hector FaceStreet की हैं हेक्टर के 2021 मोडल में आपको सबसे बड़ा चेंज इसके ग्रिल्स में देखने को मिलने वाला है हेक्टर FaceStreet में आपको न्यू ग्रिल्स देखने को मिलने वाले हैं जो इसके ongoing model के मुगाब देख थोड़े नए हैं यहाँ पर आप हेक्टर के न्यू और ओल्ड ग्रिल्स को देख सकते हैं ग्रिल्स के बाद ये MG Hector FaceStreet के alloy wheels हैं ये alloy wheels 18 inch के हैं और dual tone finish में आते हैं आपको यह त्यादने कि हेक्टर के ongoing model में आपको 17 inch के alloy wheels ही देखने को मिलते हैं फ्रंट को न्यू ग्रिल्स से अपडेट करने के साथ MG Motors ने न्यू हेक्टर के rear को भी अपडेट किया है rear में जो किये गए changes हैं वो बहुत ही छोटे changes हैं यहाँ पर आप यह देख सकते हैं कि new MG Hector facelift में दोनों tail lights, new black color के inserts और chrome finish के साथ जूड़ी हुई हैं ऐसा आपको MG Hector के ongoing model में देखने को नहीं मिलता है MG Hector के ongoing model में दोनों tail lights, red color के inserts के साथ जूड़ी हुई हैं जिस तरह के changes आपको MG Hector के exterior में देखने को मिल रहे हैं वैसे ही छोड़े-छोड़े changes आपको इसके interior में देखने को मिलने वाले हैं यह new MG Hector facelift का interior है MG Hector का interior dual tone finish के साथ आने वाला है फिलाल MG Hector का interior सिर्फ single tone finish के साथ ही आता है तो ऐसे में New MG Hector के exterior के साथ-साथ interior भी थोड़े new होने वाले हैं MG Motors Hector Face Shift को January month में ही launch करने माली है New MG Hector Face Shift को launch करने के साथ MG Motors Hector Plus के 7-seater model को भी launch करने माली है Hector Plus के 7-seater model को MG Motors सिर्फ दो variants में launch करेगी इन दो variants का नाम Super और Sart variant है सिर्फ यहीं दो variants में Hector Plus 7-seater मौझूद होने माली है तो अपनी best selling cars Hector और Hector Plus को January month में MG Motors अपडेट करने को बिल्कुल तयार है New MG Hector Face Lift और MG Hector Plus 7-seater इन दोनों कारों के साथ MG Motors अपने sales को बढ़ाने को target कर रही है फिल्हाल MG Motors के portfolio में Hector best selling car है तो हेक्टर को June 2019 में launch करने के बाद MG Motors अब इस SUV को एक facelift अपडेट देने वाली है सोरूस पर पहुँचने के साथ MG Hector facelift के launch date काफी करीब आ चुके है तो दोस्तों New 2021 MG Hector facelift के बारे में आपके क्या thoughts हैं यह हमें comment करके ज़रूर बताएं और दोस्तों ऐसे यह अटो अपडेट के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें